कड़ी मेहनत के बिना सफलता पाने की कोशिश करना और यह विश्वास के हमारे साथ सब कुछ अच्छा होगा, ठीक वैसे ही है जैसे आप उस जगह पर फसल काटने की कोशिश कर रहे हैं जहाँ आपने फसल बोई ही नहीं है। इसे समझ लिया तो मिथुन राशि वाले लोगों के लिए मार्च 2023 में यही सफलता के गुरु मंत्र बन जाएँगे। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं मिथुन राशि 2023 मार्च राशिफल। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप मुझसे फरवरी और मार्च में पर्सनली मिलना चाहते हैं तो मैं फिलहाल 25 फरवरी मुंबई, 26 फरवरी पुणे, 27 फरवरी दिल्ली रहूँगा और मार्च में 3 मार्च को जोधपुर, 4 मार्च जयपुर, 5 मार्च को चंडीगढ़, 10 और 25 मार्च को मुंबई रहूँगा, 11 मार्च को नागपुर, 12 मार्च को नासिक, 18 मार्च दिल्ली, 19 मार्च इंदौर, 26 मार्च को रायपुर और 13 से 17 मई में सिंगापुर की यात्रा पर रहूँगा। आप चाहें तो पर्सनली मुझसे मिल सकते हैं या फिर मैं रोजाना ही टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस या अपॉइंटमेंट के द्वारा जुड़ता हूं, आप भी वैसे जुड़ सकते हैं। आज सबसे पहले अब राशिफल में बात करेंगे ग्रहों के परिवर्तन की। कौन सी डेट पर मिथुन राशि वाले लोगों को अलर्ट रहना चाहिए, कौन सी उनके लिए शुभ डेट्स है। उसके बाद business and wealth, job and profession, family life, love life और रिलेशनशिप, स्टूडेंट और लर्नर, सेहत और ट्रैवल प्लान की बात करने के बाद यादगार और शानदार कैसे बने मार्च, इसके होंगे विशेष उपाय। लेकिन शुरुआत ग्रहों के परिवर्तन से। 12 मार्च से शुक्र इलेवंथ हाउस मेष राशि में रहेंगे। 13 मार्च से मंगल आपकी राशि मिथुन राशि में रहेंगे। 15 मार्च से सूर्य टेंथ हाउस मीन राशि में रहेंगे। 16 मार्च से बुध टेंथ हाउस मीन राशि में रहेंगे और 31 मार्च से बुध इलेवंथ हाउस मेष राशि में रहेंगे। मेरे प्रिय साथियों, आप, मैं, आम खास कोई भी इंसान हो, महीने में दो चार दिन आपने अक्सर नोटिस किए हों तो हमारे काम नहीं बनते हैं, निराशा होती है, टेंशन, डिप्रेशन, मन और मस्तिष्क में कई तरह की उथल पुथल होती है। ये तब होता है जब मिथुन राशि से चंद्रमा, चंद्रमा जो कि मन और मस्तिष्क के स्वामी है, वो चौथे, आठवें और बारहवें जाते हैं, तब थोड़ा डिस्टर्ब करते हैं। ये डेट्स मैं आपको एडवांस में इसलिए दे रहा हूं ताकि जब ये वक्त आए तो आप अपना और अपनों का ख्याल रख सकें। इसी कड़ी में 8, 9, 10 मार्च को चौथे, 17, 18 मार्च को आठवें और 28, माफ करिएगा 26 और 27 मार्च को बारहवें रहेंगे। ख्याल रखिएगा। अब शुभ योगों से बनने वाले शुभ डेट्स भी आप नोट करिए। 1, 2, 8, 9, 10, 21, 22, 23, 28, 29, 30। इस मार्च में गुरु और चंद्रमा का केंद्र का संबंध बनाएगा महान गज केसरी योग। 28, 29 और 30 मार्च को आपकी राशि में चंद्र मंगल का महालक्ष्मी योग रहेगा। 14 मार्च तक नाइन्थ हाउस में और 16 मार्च से टेंथ हाउस में सूर्य बुध का बुधादित्य योग रहेगा। वहीं 11 मार्च तक टेंथ हाउस में गुरु शुक्र का शंख योग और मालव योग, इस पूरे महीने हंस योग भी रहेगा। तो अब आइए मिथुन राशि वाले लोगों के लिए हम आगे बढ़ने से पहले एक और इंपॉर्टेंट बात कि ग्रहों के साथ देवी देवता भी आशीर्वाद देंगे। 6 और 7 मार्च को होली के रूप में, 15 मार्च शीतलाष्टमी, 22 मार्च चैत्र नवरात्र प्रारंभ होगी और 30 मार्च को रामनवमी।
अब आइए बिजनेस एंड वेल्थ से शुरुआत करते हैं। अगर आपका बिजनेस ट्रेडिंग का है, एक्सपोर्ट का है, कंसल्टेंसी का है, सर्विस प्रोवाइडिंग, लाइजनिंग, फ्रीलांसर का है, तो आपके लिए बड़ा अच्छा समय है। आपको अच्छे आइडियाज तो मिलेंगे मिलेंगे, उसे अपनाने के लिए आपको अपनों का साथ मिलना चाहिए जो आपको लगभग पूरा नहीं मिलेगा। इसके लिए नई स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी। देवताओं के गुरु बृहस्पति का आशीर्वाद पांचवी दृष्टि के रूप में धन भाव पर हो रहा है, तो डिग्री से आगे बढ़ रहे हैं, तो पैसा जोड़ना और पैसे से पैसा कमाना बड़ा टास्क रहेगा। आपको अधिक प्रॉफिट चाहिए तो आपको डिसिप्लिन और डेडिकेशन अपनाना पड़ेगा। कुछ परिवर्तन से लाभ मिलेगा। Food and beverages, hotel, restaurant, garments, ऐसे लोग जो fashion, passion, hobbies, spa, salon, gym चलाते हैं, उन लोगों के लिए बड़ा अच्छा समय है। टूर्स एंड ट्रैवल वाले लोगों के लिए अच्छा समय है। जो लोग मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं उनको थोड़ी तकलीफ आ सकती है, क्योंकि इलेवंथ हाउस में राहु और राहु मंगल का दो बारह का संबंध। पंद्रह मार्च तक बुध का सेवंथ हाउस जो कि बिजनेस का है और बुध बिजनेस के कारक है, पराक्रम और लाभ का संबंध बनाएंगे, जिससे बिजनेस में कोई स्ट्रांग डिसीजन लेना, लीडरशिप क्वालिटी को दिखाना और कहीं ना कहीं अपने एम्प्लॉयज का हित ध्यान में रखते हुए अगर आपको स्ट्रेटेजी बनाते हैं तो आपको आपके एम्प्लॉयज ही आगे बढ़ा देंगे। नए लोगों से संबंध, सरकारी महकमे से जुड़ना और जितना फेरोगे उतना चरोगे, जितना ट्रैवल करोगे उतना लाभ मिलेगा। सेवंथ हाउस के लॉर्ड गुरु कर्म स्थान में अपने से चार दस का संबंध बना रहे हैं और वहीं पर मालव योग भी है, तो आपको कोई ऐसा गुरु मिल जाएगा, परिवार में ही कोई ऐसी सलाह मिल जाएगी जिस पर आप विचार करेगा, आपके लिए माकूल समय जरूर बनेगा। बारह मार्च तक मंगल के आठवीं दृष्टि बिजनेस हाउस पर होने से शुरुआत में ही आप अपनी स्ट्रेटेजी ऐसी बनाइए, एनर्जी लेवल के जो मार्च एंडिंग है वो परफेक्ट तरीके से आपके पूरा हो सके। रीसेलिंग का बिजनेस करते हैं और ऐसे लोग जो रीसाइकलिंग करते हैं, बिजनेस में multi level marketing, manufacturing, real estate, construction, properties, digital का काम करते हैं, उन लोगों के लिए बड़ा अच्छा समय है। आइए बात करते हैं जॉब एंड प्रोफेशन की। इस पूरे महीने टेंथ हाउस जो कि आपका कर्म का है, वहां पाप कर्तरी दोष है। आगे राहु टेंथ हाउस से पीछे सूर्य और शनि विराजमान है। ये कर्तरी का मतलब है कैंची, कैंची की दो धार के बीच में जो आएंगे वो कट जाएंगे। तो आपको अपने ही लोग धोखा देने की कोशिश करेंगे। कोई एम्प्लॉय आपको पस, पसंद नहीं करते हैं तो आपको प्रोवोक करेंगे लड़ाई झगड़े के लिए, सीनियर को चुगली करेंगे, बैक बाइटिंग करेंगे। अब आप उन लोगों की बातों पर ध्यान देते हो, उनकी आलोचनाओं पर ध्यान देते हो, तो आप अपने काम से पीछे हट जाएंगे। इस पर आपको ध्यान रखना है कि आपकी काबिलियत क्या कहती है। ग्यारह मार्च तक टेंथ हाउस में गुरु शुक्र का शंख योग है। आप अपने skill, quality, ability, views, ideas को और बेटर बनाएं। अगर आप पुरुष हैं तो महिला, महिला हैं तो पुरुष के साथ बॉन्डिंग मजबूत रहेगी, लेकिन प्रोफेशनल। अगर आप महिला हैं जो घर गृहस्थी अच्छे ढंग से चलाती है तो आपकी जॉब वापस शुरू हो सकती है, आप वर्किंग वुमेन बन सकती हैं। पंद्रह मार्च से सूर्य टेंथ हाउस में रहेंगे, जिससे मार्च में मेहनत और स्मार्ट वर्क, डेडिकेशन, डिसिप्लिन और कंसंट्रेशन यह आपकी जॉब को जाने नहीं देगा, बल्कि जाती हुई जॉब में प्रमोशन और दिलवा देंगे। इस पूरे महीने टेंथ हाउस में हंस योग रहेगा, जिससे मार्च में आपको कुछ स्टडी करनी चाहिए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना चाहिए। चाहे वो अपनी गलतियों पर ही रिसर्च क्यों नहीं करें, आपको अपने अनुभव से आत्मविश्वास मिलेगा। आइए अब आगे बढ़ने से पहले एक मंथली वास्तु टिप जान देते हैं। अकॉर्डिंग टू वास्तुशास्त्र, घर में एक साथ और एक सीध में तीन या तीन से ज्यादा दरवाजे होना और बीच का आंगन ऊबड़ खाबड़ होना, उत्तर दिशा में जमीन का ऊपर होना वगैरह बड़े वास्तु दोष माने जाते हैं। इसे ठीक करिए, नहीं तो वास्तु पिरामिड अपनाइए, आपका काम बन जाएगा। बात करते हैं फैमिली लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की। फैमिली लाइफ के कारक गुरु भी बनते हैं, शुक्र भी बनते हैं, ये दोनों ही साथ में हैं। तो आपको अपने फैमिली को बचाना है, बॉन्डिंग मजबूत करनी, छोटी छोटी बातों को नजरअंदाज करके आप रिश्तों में आई हुई तलखी को दूर कर सकते हैं। फैमिली लाइफ के कारक शुक्र 11 मार्च तक टेंथ हाउस में मालव योग बनाएंगे, जिससे आप पर्सनली और प्रोफेशनली आगे बढ़ पाएंगे। अपने परिवारजनों को सुख देने के लिए पुरजोर कोशिश करेंगे और कोई त्याग भी आप करेंगे। राहु की नौवीं दृष्टि सेवंथ हाउस पर होने से <clears throat> डिस्टर्ब लव लाइफ में रिश्ते वापस ठीक हो सकते हैं। तीसरे की एंट्री से आपके घबराहट, बेचैनी, डर, चिंता हो सकती है। बहुत संभल कर रहना चाहिए कि हम बाहरी लोगों पर जरूरत से ज्यादा भरोसा नहीं करें। ट्रैवल करना, अच्छी चीजें खरीदना, शुभ और मांगलिक कार्य होना, यह सब कुछ संभव है। बच्चों के लिए जो आप टाइम दे रहे हैं वो आपके बहुत काम आएगा। तेरह मार्च से मंगल की सातवीं दृष्टि सेवंथ हाउस पर होने से अगर आप लव पार्टनर को लाइफ पार्टनर बनाना चाहते हैं, लाइफ पार्टनर साथ प्रोफेशनली आगे बढ़ना चाहते हैं, कुछ भी ऐसा जो अभी तक नहीं किया है उसके बारे में छोटी रिस्क लेकर आगे बढ़ा जा सकता है। इसके लिए मैं आपको शुभकामनाएं देता हूं। बात करते हैं स्टूडेंट एंड लर्नर्स की। गुरु और राहु का दो बारह का संबंध और राहु मंगल का भी दो बारह का संबंध। स्टूडेंट और जो हमारे आर्टिस्ट और प्लेयर्स हैं, आलस्य, शत्रु, जबरदस्ती के दुश्मन, सोशल मीडिया और दोस्तों के साथ ज्यादा टाइम स्पेंड करना, ये मार्च में आपके रिजल्ट को प्रभावित कर सकते हैं, इससे बचना पड़ेगा। शिक्षा कारक देवताओं के गुरु बृहस्पति टेंथ हाउस में हंसयोग तो बना रहे हैं, लेकिन पढ़ाई के घर से ही षडाष्टक दोष बना रहे हैं। इसलिए कॉम्पिटेटिव एग्जाम और जनरल एग्जाम में रेगुलर स्टडी के साथ स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा। ऐसे दोस्त बनाइए जिसके साथ ग्रुप डिस्कशन करके आपकी स्मरण शक्ति अच्छी हो सके। राहु की सातवीं दृष्टि पढ़ाई के घर पर होने से आपको खुद अपनी पढ़ाई पर विश्वास नहीं रहेगा। घबराहट, बेचैनी, डर, चिंता, अज्ञात भय आपको परेशान करेगा। इससे बचने के लिए रोज योग प्राणायाम करिए और उसके बाद माँ बाबू जी का आशीर्वाद लेकर एकांत में बिना गैजेट के पढ़ाई करने की कोशिश करिए। अगर गैजेट की जरूरत है तो नोटिफिकेशन इन सब चीजों को बंद करना चाहिए। बात करते हैं सेहत और ट्रैवल प्लान की।
चार बार पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में यात्राएँ करने का अवसर मिलेंगे। और हेल्थ की बात करें तो तेरह मार्च से मंगल के आठवीं दृष्टि एट्थ हाउस पर होने से अपने रिश्ते नातों दोस्तों के साथ ट्रैवल करते समय कोई दुर्घटना हो सकती है, ख्याल रखिए। शनि आपके घुटनों का दर्द वापस ला रहा है, लीवर किडनी की तकलीफ और हार्मोनल इनबैलेंस ये आपको परेशान कर सकते हैं, स्किन की एलर्जी भी इससे हो सकती है, ख्याल रखिए। अब आइए कार्यक्रम के अंत में फरवरी माह में भूल कर भी क्या नहीं करें इस पर बात करते हैं। गहरी <clears throat> भूरी और लाल वस्तुओं को अपने साथ आसपास न रखें। फिजूल खर्ची से तू तू मैं मैं करने से बचना है तो फिजूल खर्ची हटाइए। अपने इष्ट देवता का ध्यान करिए, लेकिन किसी के और इष्ट देवता के पूजन में आप बाधा न डालें। बात करते हैं विशेष उपायों की। दो मार्च आंवला की एकादशी पर आप अपनी सेहत और घर परिवार में सुख शांति के लिए, खुद को फिट रखने के लिए आंवले का पेड़ लगाएँ। आंवले की पूजा करके आंवले के फल का दान करना चाहिए। छह मार्च होली पर भगवान गणेश जी के सामने सत्ताईस मखाने रखें, शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करें, चंद्रदेव की पूजा करें। अपनी इच्छा बोलते हुए मखाने दाएँ हाथ से होली की अग्नि में डालिए। नौकरी की परेशानी भी समाप्त होगी। बाईस मार्च चैत्र नवरात्र प्रारंभ हो रहे हैं। प्रातःकाल स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर मां भुवनेश्वरी की आराधना करें। ओम ह्रीम श्रीम क्लीम भुवनेश्वरी नमः, इस मंत्र की एक माला जाप करिए। इससे आपके परिवार में सुख शांति समृद्धि बढ़ेगी। तीस मार्च रामनवमी पर भगवान श्री राम को कच्चे दूध में केसर और तुलसी के पत्ते डालकर अर्पित करें। श्री राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। इससे धन लाभ होने के सभी कार्य सफलतापूर्वक संपन्न होंगे। मेरे प्रिय मिथुन राशि वाले दर्शकों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त भी रहिए। आप मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस अपॉइंटमेंट से भी जुड़ सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।